नमस्कार अदाब सस्रिकाल दोस्तों, बिग बॉस सीजन 15 के खर के अंदर से सबसे बड़ी खवर को लेकर एक बार फिर आप सभी दर्शकों के सामने हाजिर है दोस्तों, बिग बॉस सीजन 15 का खर और बिग बॉस सीजन 15 के खर के अंदर नए सुबह की शुरुवात, और नए सुबह की शुरुवात में करन कुंद्रा और उमर रियाज ने तेजस्वी प्रकाश पर मारा ताना ऐसा मारा ताना जिससे तेजस्वी प्रकाश जो हैं करन कुंद्रा के सामने उमर रियाज से माफी मांगने पर पूरी तरह से मजबूर हो गई अब ऐसा क्या हुआ ये बात हम आपको पूरे विस्तार से बताते हैं लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चानल के एक टिवी नियूज को सब्सक्काइब नहीं किया है तो चानल को आप सब्सक्काइब कर लें, बेलएकन के घंटे को नहीं दबाया है तो बला एकन के घंटे को आप जरूर दबा लें आप सभी दश्कों को बताना चाहते हैं दोस्तों कि कल बहुत बड़ी fight हुई, बहुत बड़ी भहस हुई करन कुंद्रा, उमर रियास और तेजस्वी प्रकाश के बीच में जहां पर करन कुंद्रा और उमर रियास जो हैं एक छोटी सी बात कहते हैं और छोटी सी बात पर नराज हो जाती हैं तेजस्वी प्रकाश और देर रात भी इनके बीच में यही conversation चल रहा होता है अब इसी बात को लेकर सुबह सुबह के वक्त में करन कुंद्रा और उमर रियास जो है वो कहते हैं तेजस्वी प्रकाश से कि हमने एक छोटी सी बात कही थी और तुछोटी सी बात को तुल पकरते हुए तुल देते हुए उस बात का तुम मुद्दा बनाते हुए तुम नराज हो गई ये कहां कि दोस्ती हुई ये बात जो है वो कहते हुए नजर आते हैं इसके बाद तेजस्वी प्रकाश जो है वो माफी मांगने लगती है करन कुंद्रा के सामने उमर रियास से और उमर रियास के पीट पर चड़ कर माफी मांगती हैं और कहती हैं कि मुझे माफ कर दो मैं थोड़ी थोड़ी जो है मैं परिशान रहती हूं कभी-कभी और साथी साथ इसलिए मैं थोड़ी बहुत जो है तुमसे नराज हो गई थी क्य क्योंकि मैं खुद भी काफी ज़्यादा परिशान थी ये बात जो है वो कहते हुए दिखाई देती हैं अब ये सारी की सारी बातें कहती हैं इसके बाद उमर रियास भी माफ कर देते हैं और करन कुंद्रा भी खुश हो जाते हैं क्योंकि करन कुंद्रा यही चाहते हैं कि करन कुंद्रा तेजस्वी प्रकाश और उमर रियास के बीच में कोई भी misunderstanding नहीं हो और इन तीनों की जो ट्रायो है वो इसी तरह से बने रहे और इसी तरह से इन तीनों का जलवा देखने को मिले क्योंकि वीकेंड के वार के एपिसोड में भी जो रैंकिंग हुई कैंपी थी 123 और राकी सावण के सामने सभी करन कुंद्रा सभी जा जादा खुश होते हैं क्योंकि फाइनली उमर रियास और घैजस्वी प्रकाश के बीच में जो गलत फहमी थी यो गलत फहमी जो है वो दूर हो गई वेल इस पर आप क्या कहना चाहेंगे दोस्तों कमेंट के थूँ आप हमें जरूर बताएं तब तक के लिए बने रहे हैं हमारी यूटूब चैनल के साथ प्वेक टीवी नूस की रिपोर्ट वेक बॉस सीजन 15 से जुड़ी तमाम लेटेस चोटी सी चोटी और बड़ी से बड़ी हर एक खबर को जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ यूँ ही बने रहे हैं